अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Gemcal Soft Gelatin Capsule के बारे में। इस कैप्सूल के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले जो है हम प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो देखिए तीन सौ रुपये में जो है एक स्ट्रिप आती है जिसके अंदर आपको पंद्रह सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल मिलेंगी। तो देखिए प्राइस जो है समय के अनुसार बढ़ती रहती है, तो जो आज की प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब ये जो है Alkem लैब वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इस Gemcal Soft Gelatin Capsule को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए जो भी एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसको खरीद सकते हो। और देखिए हम बात करें इस Gemcal Soft Gelatin Capsule में क्या क्या है या कंपोजिशन के बारे में, तो देखिए इसमें है calcium, विटामिन डी और जिंक, इनसे जो है ये मेडिसिन बनाई गई है। अब हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो देखिए अगर आप ये मेडिसिन या फिर ये कैप्सूल लेते हो तो आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगी। अगर आपको कोई परेशानी है, आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हैं, हड्डी में दिक्कत है, तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो। अब देखिए आपकी हड्डियाँ जैसे कि कमज़ोर हो जाती हैं, सॉफ्ट हो जाती हैं, Osteomalacia हो जाता है, ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो। डॉक्टर भी इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। अब देखिए ये जो है calcium को एब्जॉर्ब करती है, जो कि हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि इसमें है विटामिन डी। ये calcium को एब्जॉर्ब करने का काम करता है और जो भी हम खाना खाते हैं तो उससे हमको calcium मिलता है, तो वो एब्जॉर्ब होना बॉडी में बहुत ज़रूरी है। तो देखिए अगर आपको खाने से calcium मिल रहा है लेकिन वो एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये विटामिन डी जो होता है ना, वो calcium को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। इसके अलावा ये जो मेडिसिन है आपके बॉडी ग्रोथ के लिए, बॉडी डेवलपमेंट के लिए काफ़ी अच्छी है और ये इम्यूनिटी को भी बूस्ट करती है। इसके अलावा कुछ हद तक जो है ये बैक्टीरिया और वायरस से भी हमको बचाती है या फिर बचाव करती है। इसके अलावा जो फीमेल होती हैं, तो फीमेल में होता क्या है कि पोस्ट मीनोपॉज जो होता है तो उसके बाद क्या होता है कि उनको ऑस्टियोपोरोसिस या हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, इस प्रकार की प्रॉब्लम होती है, तो उस कंडीशन में भी कई डॉक्टर इसको देते हैं। इसके अलावा जिनको arthritis है, गठिया की बीमारी है, तो वो भी इसको ले सकते हैं। अगर आपके जोड़ों में दिक्कत है, जोड़ों में दर्द होता है, हालांकि ये दर्द की दवाई नहीं है लेकिन फिर भी आप इसको ले सकते हो एज ए सप्लीमेंट। इसके अलावा अगर आपको कोई भी fracture हुआ है, आपकी कहीं की भी हड्डी टूट गई है, तो उस कंडीशन में भी इसको ले सकते हो। आपकी जो हड्डी है वो जल्दी जुड़ेगी अगर आप ये Gemcal Soft Gelatin Capsule लोगे तो। तो इस प्रकार से इसके फ़ायदे हैं। मेनली ये बनाई गई है आपकी हड्डियों के लिए क्योंकि इसमें है calcium. अब हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में, कैसे लेना होता है।
तो देखिए, एक कैप्सूल आपको एक दिन में एक ही बार लेना होता है और इसको जो है कुछ भी खाने के पहले भी ले सकते हो, खाने के बाद भी ले सकते हो, बस आधे घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। और इसको सिंपल आप पानी के साथ ले सकते हो या फिर आप चाहे तो दूध के साथ भी ले सकते हो। अब देखिए, इसको मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन ये जो मेडिसिन है बच्चों के लिए नहीं है। और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी इसको ले सकती हैं, लेकिन गायनेकोलॉजिस्ट से सलाह करके ही लेना है, क्योंकि जो प्रेग्नेंट लेडी होती है ना, उनको बिना गायनेकोलॉजिस्ट से या डॉक्टर से सलाह करे बिना कोई भी मेडिसिन नहीं खाना चाहिए। अब हम बात करते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। तो देखिए, साइड इफेक्ट में जैसे कि आपको नोजिया हो सकता है, मतलब उल्टी जैसा लग सकता है, या फिर उल्टी भी हो सकती है, या फिर आपके सीने में जलन हो सकती है, पेट में जलन हो सकती है, या पेट में कोई दिक्कत हो सकती है। तो ऐसा कुछ भी होता है तो आप इस मेडिसिन को लेना बंद कर दें और आप चाहें तो डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब इधर पहले से कोई दूसरी मेडिसिन आप ले रहे हैं, जैसे कि कोई calcium की, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं तो मैं मना करूँगा, क्योंकि ओवरडोज भी हमको किसी भी चीज़ का नहीं करना चाहिए। हाँ, ये ज़रूर है कि कोई मल्टीविटामिन ले रहे हैं तो वो ले सकते हैं, तो उधर जो है डॉक्टर सलाह करके लें तो बेहतर रहेगा। बाकी कोई भी दूसरी मेडिसिन ले रहे हैं तो उसके साथ जो इसको बिल्कुल ले सकते हैं, जैसे कि बीपी की या कोई जो है आपको डायबिटीज़ वगैरह है। अब इसके अलावा कब तक लेना है तो डिपेंड करता है कि आपको क्या प्रॉब्लम है। हालांकि आप इसको लंबे समय तक भी ले सकते हैं, आप इसको जो है लंबे समय तक ले सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से। तो इधर आप कम से कम इसको एक से तीन महीना लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए। अब रिजल्ट के बारे में बात करें तो देखिए, एक महीना कम से कम आप इसको लेके देखिए। आप एक महीना लोगे ना तो आपको फ़ायदा या रिजल्ट मिलने लगेगा। अब देखिए, इधर कुछ मैं एडवाइस देना चाहूँगा। अगर आप ये Gemcal Soft Gelatin Capsule लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, junk food, fast food, oily खाना, मीठा खाना, ज़्यादा मीठा जो खाते हैं, ज़्यादा मैदे से बनी चीज़ें जो खाते हैं, ये सब नहीं खाना। ये सब आपके हेल्थ के लिए बेकार होता है। आपको हेल्दी डाइट लेना है, हेल्दी डाइट लीजिए। और इसके अलावा अगर थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर सकते हैं तो वो भी करिए, काफ़ी जो है अच्छी होती है एक्सरसाइज हमारी हेल्थ के लिए। तो ये मेरी कुछ एडवाइस थी, अगर आप फॉलो करोगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है। उम्मीद है आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा इस Gemcal Soft Gelatin Capsule के बारे में। और अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट द्वारा मुझसे पूछ सकते हो। और इस टाइप से अगर आपको और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.